प्राणी है माईल्स की जो है एक वीडियो गेम प्रोग्रामर था एक सवेरे जब हो अपनी नीन से उठता है तो अपने हातों को देख कर बहुत घबरा जाता है क्योंकि किसी ने उसके हातों का आपरेशन करके उसमें गन्स फिट्स कर दी थी एक गन्स उसकी हातों से शुरू से भी उस गन्स से गोलिया चल सकती थी वो जम भी किसी से मदद मागने की कोशिश करता था तो लोग उसे देखकर तूरंद पुलिस को फोन करते थी अब क्या माईल्स इस गन्स को अपने हातों से निकाल कर फिर से अपनी नर्मल लाइब जी पाएगा और सबसे जरूरी सव उन गन्स को उसके हातों में पिट किसने किया और माईल्स से क्या गरवाना चाहता है माईल्स की पूरी कहाणी जानने के लिए देखते रहे हमारी आज की मूवी को जिसका नाम है गन्स अकिम्बो इस मूवी की शुरुवात में हमें पताया जाता है कि एक डार्क एप पर ए आयू स्ट्रीम करते थे जिसको दुनिया मर के लोग डार्क वेर पर देखा करते थे इस गेम की सबसे खतर नाक किलाडी का नाम था निक्स निक्स जब 13 साल के थी तब से ओ गेम को खेल रही है और इसमें ओ कभी भी नहीं हारी क्योंकि इसमें हारने वाले को मरना पड़ता था इसके बाद हम माईल्स को देखते हैं जो गेमिंग कमपणी में कोडिंग का काम करता था लोगों को लगता था कि उसका काम कितने बढ़िय पर असल में माईल्स को उसका काम बिल्कुल भी पसंद नहीं था उसे तो ओ गेम भी बिल्कुल पसंद नहीं था जिसके लिए ओ काम करता था उसका बास उसे आए दिन जॉब से निकालने की धमकी देता था क्योंकि ओ बहुत आलसी है और अपना काम टाइम पर नहीं करता है यही कुछ बाते थी जो उसे हमेशा परेशान करती थी इन परेशानियों के बावजुत एक जगह ऐसी थी जहां पर वो अपनी सारी बड़ास निकालता था और वो जगह थी इंटरनेट इंटरनेट पर माइल्स उन सभी लोगों को गालिया देता था जो कोई भी उससे अलग सोच रखता था वो लोगों को ब्लॉग करता था पोस्ट और वीडियोस को रिपोड करता था और वो सारे काम करता था जो उससे इंटरनेट पर देखना पसंद नहीं था एक दिन जब वो घर आता है तो देखता है कि टीवी पर और एक न्यूच चानल पर स्कीजम के बारे में बाते हो रहे थी मायल्स तो लगा कि क्यों ना हो इंटरनेट पर उन लोगों का मज़ा खुडाई जो स्कीजम पर लोगों को मरते हुए लायू देखते हैं वो एक प्रोग्रामर था इसलिए ओपटापट डार्क वेप को ओपन करके उन लोगों को गालिया दरे लगता है जो लोगों को मरता हुआ देखकर खुशो रहे थे लेकिन उन्हें ट्रोल करते करते इस कीजम के उपर उगलती से उस आदमी से भीड़ जाता है जो उस पूरे नेटवर्क को चलाता था इस आदमी का नाम रेक्टर था और उसे बिल्कुल पसंद नहीं था कि कोई उसकी कस्टमर्स का इस तरह मजा को ड़ा है उन्हें गालिया देते देते माइल्स को पता चल जाता है कि माइल्स का आईपी आड्रेस उन्हें लोगों को पता है इसलिए वो तुरंट इस कीजम को बंद कर देता है क्योंकि आईपी आड्रेस से किसी को भी ट्रैक किया जा सकता है तब ही माइल्स को उसकी एक्स गल्फरेंड का मेसेज आता है और उसे मिलना चाते थी माइल्स उसे मिलने के बारे में सोचकर कहांबी कुष्टा और एसे ही सुन्दर सा सपना देखते देखते वो सोजाता ही तब ही उसके दरवाजे पर कोई जोर जोर से दस्टक देता है माइल्स दरवाजे को खोलना नहीं चाता था पर वो उन लोगों को दरवाजे को तोड़ने से रोक नहीं पाया अब हम देखते हैं कि ए आदमी कोई और नहीं बलकि रेक्टर ही था स्कीजमा गेम का मालिक ओ माइल्स का लैप्टॉप चेक करके कन्वाज करता है कि माइल्स ओही आदमी है जो इंटर्नेट पर उन्हें गालिया दे राता उसके हातों को तोड़ने आई थे क्योंकि उन्ही एंटर्नेट पर उसके बारे में बला बुरा लिखाता लेकिन regular के दिमा में माइल्स के लिए उससे भी बुरे प्लान दें उससे बेहोश करते हैं और उसके हाथों का operation करके उसके अंदर दो guns को fit कर देते हैं जब माइल्स को होश आता है तब उन guns को देख कर बहुत ज़्यादा डर जाता है माईल्स हेल्प करने के लिए अपनी गल्फिंग को कॉल करने की कोशिश करना था पर उन गन्स की वज़ो से ओपने मोबाईल को पकड़ी नहीं पाता माईल्स को पता चलता है कि उसे 24 गंटे में एक निक्स नाम की लड़की को माल आई निक्स इस गेम की सबसे बढ़िया किलाडी थी और माइल्स ने अपनी जिन्दगी में किसी को मालना तो छोड़ो कभी किसी से उन्ची आवाज में बात भी नहीं की थी दूसरी तर अब हम निक्स को देखते हैं जो रेक्टर से कह रही थी कि ओब इस गेम को और नई खेला चाती है और यहां से निकलना चाती है तब रेक्टर उसे कहता है कि उसे एक और आत्मी के साथ उसका आखरी मैच खेलना है इसके बाद और इस गेम को छोड़ कर जा सकती है निक्स भेश बदर कर एक पूली स्टेशन में जाती है क्योंकि और किसी को भी मारने से पहले सबसे पहले उसका क्रिमिनल बैग्राउंड चेक करती थी पर माइल्स की केस में साथ कुछ भी नहीं था उसने कोहीं भी क्राइम नहीं किया था और तो एक दम शरीपाद में था दूसरी तरफ माइल्स को उन गर्ण्स की वज़ो से टोलेट करने में बहुत परिशानी आ रही थी क्योंकि उसके गल्दी और सब कुछ खत्म और जैसे ही कपड़े पहन कर अपने अपार्टमेंट से बाहर निकलता ही उसे अपने सामें निक्स दिखाए देती है निक्स उसे देखते ही उसके उपर अंदा दुंद गोलिया चलाने लगती है माइल्स उसे अपनी सिचुएशन समझाने की कोशिश करता है और निक्स को उसकी हालस से कोही मतलब नहीं था और बस उसे मालना चाती थी माइल्स भागते भागते उच पूलीस वालों के सामने आता है और उनसे हेल्प मांगता है पर पूलीस वाले उसके दोनों हातों में गर्ण्स को देकर उसे सरेंडर होने किने केता है माईल्स उने अपनी बात समझाने की कोशिश करना था पर माहूल और खराब हुजाता है उन पूलिस वालों से भागते भागते माईल्स का दम गुटने लगता है क्योंकि ओ अस्तमा का मरीस था और ओ अपना इनेलर गर पर ही भूल गया था वो पूलिस वाला उसे जोर का बिजली का चटका देता है पर उसके सामने से माईल्स गल्ती से उस पूलिस वाले पर ही गोली चला देता है अब उसके पास वहाँ से भागने के अलावा कोई राजता नहीं था क्योंकि निक्स उसके फोन को ट्रैक करके उसके पीछे हाथ दोकर पड़ी हुई थी और वो भागते भागते एक गार्डन में आता है जहां उसकी गल्फे नोवा उसका इंतजार करही थी माइल्स उसे तूरा दिवा से चलने के लिए कहता है क्योंकि निक्स उन दोनों को वाजगा से उडाने वाली थी ओ इतना घबराया हुआ था कि ओ अपने इस मिशंग के पारे में नोवा से ठीक से जुट भी नहीं बूल पाता और जब नोवा उसके हाथों में गर्ज देखती है तो उसकी बातों को नहीं सुनती और उससे डर कर महां से भाग जाती है अब माइल्स का साथ देने वाला को ही भी नहीं था इसलिए ओ अब ये डस्ट मिन में जाकर चुप जाता है रेक्टर के लाइट ट्रीम ओले लोग उसके नजर रके हुए थे रेक्टर का लाइट ट्रीम ओला डायक्टर उससे नजर हटा कर निक्स को फोकस में ले लेता ही पर रेक्टर माईल्स को ही देखना चाता था इस पर उनकी बहस होती है लेकिन रेक्टर को उस पर इतना गुस्सा आता है कि ओ अपने ही डायक्टर का गला दबा कर उसे मार देता है हम देखते हैं कि नोवा पूलिस वालों के पास हेल्प मागने आई थी पर उपूलिस वाले माईल्स को नहीं बलकि उसके सहारे निक्स को पकड़ना चाती थी क्योंकि उसी नहीं पूरे शहर में आतंग मचा रुका था माईल्स उस डस मिन से बहार निकलता है और अपने कपड़े पहनने की कोशिश करता है लेकिन उन गर्ण्स की वज़ों से वो कुछ भी नहीं कर पा रहा था वो इतना निराश हो गया था कि वो आकेर में सुसाइड करने की सुचता है और उसके पास एक बिकारी बेटा था वो गर्ण्स को सही डारेक्शन में रखने की एडवाईस देता है जिससे गोली सीधे उसके दिमाग के पार जाए मायल्स को लगा कि वो बिकारी थुड़ा अजीब है लेकिन वही बिकारी उसको कपड़े पहनने में हेल्प करता है जिसके बाद मायल्स अपने ओपिच जाता है तब उसे पदा चल गया था कि उसे ट्रैक किया जła रहा है रस्ते में जाते बग उसे पदा चलता है कि उसके ऑपिस के कही लोग उसे इस्कीजमगी वझा से पहचाने लगी थे और अपने दोस से कहिता है कि वो उसके फोन से प्रेसिंग वाईरस को निकाल दे जब उसका दोस वाइरस को निकाल रहा था तब ही वहाँ पर उनका बॉस आ जाता है और माइल्स को उपिस लेट आने के लिए उस पर चिला रहा था माइल्स दिन के शिर्वास से ही बहुत कुछ देख रहा था अब उसे अपने बॉस की बातें बरदाश ने हो रहे थी इसलिए उसे अपनी गंस दिखा कर उस पर चिलाने लगता है उसके बॉस ने उसे पहले बार उसे इतने गुस्से में देखा था और उपर से इस बार उसके पास गंस भी थी इसलिए बॉस उससे डर जाता है तोड़ी देर में वहाँ पर निक्स पहुंच जाती है जो उसके बॉस को मार कर उनके ओपिस के उपर फारिंग करने लगती है माईदस भी उस पर गोली चलाता है लेकिन उसका निशाना काफी बेकार था इतना बेकार कि वो गलती से भी निक्स को शुट नहीं कर पाता वो एक कार को लेकर वहाँ से भाग जाता है और बिना उंगलियों के उसे स्टेरिंग पकरने में परिशानी हो रही थी जिसकी वज़ों से उसका जोरदार एक्सरेंड हो जाता है और वो पूरी तरह से घायल हो जाता है माइल्स निक्स को उसकी जान बक्षने के लिए केता है पर हमें यहाँ पता चलता है कि निक्स उसको इसलिए मालना जाती थी क्योंकि एसा करने के बाद रेक्टर ने उसके सारे क्रिमिनल रेकॉर्ड्स को मिटाने का वादा किया था मायल्स उस पर गूलिया चलाते जलाते गल्ती से गैस टैंग को शुट कर देता है और उसे निकलने वाली आपको देखकर निक्स एकदम से सुन पड़ जाती है जैसे कि उसे आपसे बहुत डर लगता हूँ मायल्स के पास उसे मारने का मुका था पर ओ ऐसा नहीं करता और वहां से चला जाता है इसके बाद ओ नोवा को वीडियो कॉल करता है और उसे कहता है कि उस शोहर को छोड़ कर कही दूर जा रहा है पर रेक्टर उसे वीडियो कॉल पर ही किड्नैप कर लेता है क्योंकि ओ नहीं चाता था कि मायल्स इस गेम को छोड़ कर कही जाए रेक्टर उसे कहता है कि उसके पास निक्स को मारने के लिए सिर्फ पाच गुंटे ही और अगर उसने इसा नहीं किया तो नोवा को जिंदा ही गार देगा इसके बाद मायल्स अपने फोन में फिर से उस ट्रैकर को अन कर देता है और उसी फोन से पूलिस को फोन करके अपनी लोकेशन पर बुलाता है ताकि वो दोनों जैसे ही एक बुसरे के आमने सामने आए पूलिस निक्स का इंकाउटर करे वो अपने फोन को छोड़ कर वहां से जाने लगता है लेकिन गल्दी से वो कूछ गैंस्टर के बीच पहुंचाता ही वो वहाँ पर डक्स की डिलिंग कर रहे थी जब वो माइल्स को देखते हैं तब उने लगता है कि माइल्स उनकी जास्ति कर रहा था इसलिए उसके सिर पर अपनी बंदुक तान देते हैं लेकिन इससे पहले वो माइल्स को मारती निक्स वहाँ पर पहुंचाती है और वो सबी लोगों को मशिन गन से शूट करके मार देती हैं क्योंकि इस गेंग को जीतने के ले उसे ही माइल्स को मारना था माइल्स मा से जान बचा कर भागने लगता है लेकिन इसी दोरान वो एक आर्मी को शूट करके मार देता है पहली बार था कि उसमें किसी की जान ली हो पर इसका कोई फाइदा नहीं होता क्योंकि पूलिस ने उसे फिर भी गिरपतर कर लिया था और माइल्स को गिरपतर करके उसे अपने साथ पूलिस टेशन ले जाते हैं पहले समझाने की कोशिश करता है कि रेक्टर ऐसा उससे जबरदस्ती करवा रहा है और उन दोनों में से कोई भी उसकी सुनने को तयार नहीं था या माइल्स को पत्ता चलता है कि नीक्स तो उस इनस्पेक्टर की बेटी है दरसल 16 साल पहले इनस्पेक्टर ने रेक्टर को अरेस्ट कर लिया था और इसी का बदला लेने के लिए रेक्टर ने उस इनस्पेक्टर की पूरी फैमली को कार पे बिटा कर बम से उड़ा दिया था और इंस्पेक्टर कहता है कि उस दमागे में उसकी बेटी को छोड़ के उसका पूरा परिवार जलकर मर गया तब माइल्स को समझ में आता है कि यही कारण था इसलिए उस दिन नीक्स आग को देख कर इतना डर गई थी हमें पता चलता है कि उन पूलीस वालों के पेच रेक्टर का एक खबरी भी था और वो कई और नहीं बल्कि माइल्स के साथ ही बेटा था वो बहे रुपिया इनिस्पेक्टर को मार डलता ही और माइल्स को एरेक्टर की रेकर्डेट फुटेज दिखाता ही जिसमें वो केरा था कि अगर वो इसके बाद फिर से पूलीस से मदद मागने गया तो वो उसकी गल्फेंड को मारने के लिए पाच गुंटे पुरे होने क इंकजाल नहीं करेगा माइल्स उस ओपिसर की लाश के पांस भी बेटा हुआ था वो देखता है कि और इंस्पेक्टर उसके और नोवा के फोन को ट्रैक कर रहा था उसके बाद माइल्स अपने और हैकर भीन के पाच जाता ही और उसके बाद नोवा के फोन की और शायद यही कारण था कि रेक्टर उसे इतनी आसान मौत नहीं देना चाता था, वो चाता था कि जादा से जादा लोग उसे इसी तरह अपने जान की भीग मांगते हुए देखे, हम देखते हैं कि माइल्स जब उसकी प्रेंड की लोकेशम को ट्रेस करते करते एक जगह पर पहुशता है, तब रेक्टर वहाँ पर उसी का इंतजार कर रहा था, उसके सामने नुवा को मार कर वांसे भाग जाता है, माइल्स अपने सामने नुवा को मरता हुआ देखकर रोही रहा था कि तब ही उसे पद्दा चलता है कि ए लाश नुवा की नहीं, बलकि उसके दोस् समझ जाता है कि अगर उसे सब रोकना है तो उसे निक्स को मारना ही था, इसलिए वो फिर से अपने फोन के जीपियस को आन कर देता है, जिससे निक्स ट्रैक करते हुए उस तक पहुंच जाती है, मायल्स उसे कहता है कि हम दोनों को मिलकर रेक्टर से लड़ना होगा, नहीं त को देख रहे थे, वो मायल्स के मौत से बिलकुल भी खुश नहीं थे, क्योंकि उसने उने किसी दूसरे कंटेस्टन से जादा मज़ा दिलवाया, नोवा मायल्स को मरता होँँ देखकर रोणे लगती हैं, और कुछ लोग उसकी बोड़ी को वहां से उठा कर सभी सबुतों क साप कर देते हैं, पर तभी हम देखते हैं कि अब जैसे हो लोग उसकी बोड़ी को डिस्पोस करने वाले थे, तभी मायल्स उठकर आता हैं और उन दोनों को मार देता हैं, और ऐसा इसलिए हुआ था, क्योंकि ए उसकी सोची समझी चालती, निक्स जब उसके पास आई थी, तभ मायल्स ने उसे बताया कि जिस इनिस्पेक्टर को रेक्टर ने मरवाया, उसके डैड थे, यह सच्चाई जानकर निक्स को रेक्टर से बदला लेना था, इसलिए उसने मायल्स को नहीं मारा, मायल्स ने शुट होने से पहले एक बुलेट प्रूप जैकेट पेहन ली थ तक वो अपने लोगों को उने मारने के लिए मिशता है, मायल्स देखता है कि रेक्टर इस कीजम को पूरे दुनिया में फेला चुका है, और उसे अब रोप पाना नामुन कीन है, निक्स अब एक आदमी से बहुत मार खा रही थी, यहा तक कि उसकी उंगलिया भी काड देत है, लेकिरों इतनी आसानी से हार मानने वाली लड़की नहीं थी, आखिरकार एक बड़े से दमाके के साथ रेक्टर के सबी लोग मारे जाते है, मायल्स अब निक्स की कटी हुई उंगलिया उठा लेता है, क्योंकि वो दोबारा भी जोड़ी जा सकती थी, रेक्टर अब न ना मुणकिन था, लेकिन निक्स अपने परिवार का बरिला लेने के लिए खुद को भी सेक्रिपैस करने के लिए तयार थी, वो मायल्स से कहती है कि वो उसके लिए रेक्टर को जरूर मारे, और इतना कहे कर वो खुद को एक बम लगा कर रेक्टर के आद्मियों के बीच मे कुछ जाती है, और जितना हो सके उटनी आदमियों को मारती है, और आखिर जब बहुत घायल होती है, तो अपने उपर लगे बम को प्लास्ट कर दीती है, अब मायल्स देखता है कि नोवाने उस तक पहुंचने के लिए रेक्टर जब उसे ले जा रहा था, तब दिवार प कुछ भी नहीं था, मायल्स केता है कि नीक्स अब मर चुकी है, और एक खेल अब यही खत्मुआ, इसलिए और नोवा को अरुसे वहाँ से जाने दे, लेकिन रेक्टर ने इस गेम को कभी भी खत्मन न करने के इरादे से चालो गया था, मायल्स अब अपनी आकरी गोली उसे शुट करता है, लेकिन हर बार की तरह उसका इन निशाना भी चुट जाता है, इस समय इस कीजम को लगबग हजार लोग देख रहे थे, और उन्हें देखना था कि मायल्स अब नोवा को केसे बचाता है, हम देखते हैं कि रेक्टर उसकर एक के बाद एक गुलिया चला कर उ उसे बहुत मारता है, लेकिन फिर भी मायल्स उस तक पहुंचता है और उसे बहुत मारता है, और आखिर में उसे बेल्डिंग से लटका नेता है, रेक्टर उसे कहिता हैं कि मुझे मार कर कुछ भी नहीं होगा, मेरे दिस से लोग पूरी दुनिया में है, लेकिन इस समय माय माईल्स पूरी दुनिया के बारे में नहीं सोचता और उसे बिल्डिंग से नीचे फिंगता है। नीचे गिर कर उसकी मौत हो जाते हैं और माईल्स इस गेन को जीट जाता है। माईल्स खून से लद्पत जमीन पर अद्मरा पड़ा हुआ था और नोवा को अपनी तरफ आता हुआ देखता है। लेकिन सच्चा ही एकडम अलग थी। असल में नोवा उसे इस हालत में देखकर इतनी डर गई थी कि उससे दूर भाग रहे थी। हम देखते हैं कि इतना सब कुछ होने के बाद भी माईल्स अभी तक जिन्दा था और उसने अपने हातों को फिर से ठीक करवा लिया था और अब उसे अपनी जिन्दकी का मकसद भी मिल गया था जो कि दुनिया भर से इस किस्म को हमेशा हमेशा के लिए खत्म करना। इसे के साथ एक कहाणी यही खत्म हो जाती हैं। उम्मीद कर दी होगी आपके मोवी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल के उपर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भूलेगा नहीं। मिलती हो अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए ग बडबाई